Let's do question number 13 of exercise 5E that is fraction question number 13 is 2 upon 3 plus 3 hold 1 upon 6 plus 2 hold 2 upon 9 plus 2 hold 5 upon 18 2 upon 3 2 upon 3 already fraction में तो इसको fraction में करने की जरूरत नहीं है यह हाँ पर देखे 6 की multiply 3 में 6 3 is 18 18 plus 1 is 19 19 upon 6 plus 9 की multiply 4 में 9 4 is 36 36 plus 2 is 38 upon 9 plus इसी तरीके से 18 2s are 36 36 plus 5 is 41 तो 41 upon 18 अब देखे सब के denominators change है तो हम सब का LCM निकालेंगे जैसे हम 2 digit 3 digit का LCM निकालते हैं वैसी हम 4 digit का LCM निकालेंगे तो 3 6 9 and 18 का LCM निकाला तो 2 से गया 3 as it is 2 3 is a 6 9 as it is 2 9 is a 18 अब 3 से जाएगा 3 1s are 3 3 1s are 3 3 3 is a 9 3 3 is a 9 again 3 से तो 3 1s are 3 3 1s are 3 तो LCM कितना आ गया है LCM आ गया हमारा 2 3 is a 6 6 3 is a 18 18 हमारा LCM आ गया तो हम LCM में 18 लिख देंगे अब 2 as it is यहाँ पर 2 था तो 2 लिख दिया अब 3 की किस से मल्टिप्लाइ करूं कि 18 आ जाए 6 से तो इस 2 की मल्टिप्लाइ 6 से हो गई प्लस 19 as it is यह वाला 19 लिख दिया 6 की मल्टिप्लाइ किस से करूं कि 18 आ जाए 6 3 जा 18 तो 19 की मल्टिप्लाइ 3 से प्लस 38 as it is 9 की किस से मल्टिप्लाइ करूं कि 18 आ जाए 9 2 जा 18 तो 2 आ गया प्लस 41 as it is 18 है यहां पर भी 18 है तो 1 से मल्टिप्लाइ होगी क्योंकि 18 1 जा 18 होता है अब देखिए 2 6 जा 12 प्लस 19 3 जा 57 तो 57 आ गया प्लस 38 2 जा कितना आएगा 2 8 जा 16 कैरी 1 2 3 is a 6 and 7 प्लस 41 जा is 41 अपन 18 अब सब को add कर देंगे same pattern है same rules है कोई rules change नहीं है चार डिजिटों 5 जिजिटों 6 डिजिटों कैसी कितनी भी डिजिटों आप same pattern से इसको solve कर सकने है आप देखिए 2 प्लस 7 is 9 9 प्लस 6 is 15 15 प्लस 1 is 16 कैरी 1 now 1 प्लस 1 is 2 2 प्लस 5 is 7 7 प्लस 7 is 14 15 16 17 18 अपन 18 अब यह देखिए किससे हो सकता है देखिए 6 के table से दोनों जा सकते हैं पहले आप 2 से डिवाइड करिए या 3 से डिवाइड करिए या direct 6 से कर दीचे कैसे पता चलता है देखिए पहले मैं अगर इसको 2 से डिवाइड करती हूं क्योंकि यह 2 से डिवाइड टेस्ट देखना न भूलें यह पता लगाने के लिए कि यह किससे डिवाइड होगा राइट अब 2 9 जा 18 तो 3 जा 6 अपन 2 9 जा 18 अब यह दोनों नंबर 3 से डिवाइड होते हैं उपर नीचे तो 3 से डिवाइड कर दिया तो यह आया 3 3 जा 9 3 1 ज से डिवाइड किया तो यह कितना आ गया 3 1s are 3 1 उताल लिया 3 0s are 0 तो 1 बज गया तो 3 10s are 30 भी कर सकते थे डिरेक्टली तो कितना आ गया 10 whole 1 upon 3 is the answer let's do question number 14th now question number 14th is 2 whole 1 upon 3 plus 1 whole 1 upon 4 plus 2 whole 5 upon 6 plus 3 whole 7 upon 12 question number 14th is 2 whole 1 upon 3 plus 1 whole 1 upon 4 plus 2 whole 5 upon 6 plus 3 whole 7 upon 12 तो आप कैसे करेंगे same pattern 3 की multiplied 2 में 3 2s are 6 plus 1 7 7 upon 3 plus 4 की multiplied 1 में 4 1 is a 4 plus 1 is 5 5 5 upon 4 now 6 की multiplied 2 में 6 choose a 12 12 plus 5 is 17 17 upon 6 plus 12 3 is a 36 36 plus 7 is 43 upon 12 अब सबके डिनोमिनेटर्स देखिए डिफरेंट है तो हम क्या करेंगे LCM निकालेंगे तो 3 4 6 and 12 का LCM निकालेंगे सारे डिनोमिनेटर्स लेके तो पहले 2 से किया 3 as it is 2 2s are 4 2 3s are 6 2 6 अगें 2 से 3 as it is 2 1s are 2 3 as it is 3 2 3s are 6 now 3 से चला जाएगा तो 3 1s are 3 तो LCM कितना आ गया LCM आ गया हमारा 2 2s are 4 4 3s are 12 तो 12 हमारा LCM आ गया तो हमने LCM में 12 लिख दिया अब 7 उपर वाला as it is now 3 की किस में multiply करूं कि 12 आ जाए 3 4s are 12 तो 4 की multiply होई 7 में अब 5 as it is लिख दिया 4 की किस से multiply करूं कि 12 आ जाए 4 3s are 12 तो 3 as it is लिख दिया प्लस 17 की multiply करनी है अब 6 2s are 12 होता है तो 17 की multiply 2 में प्लस 43 इंटू 12 1s are 12 यहां 12 था यहां पे भी 12 है तो 1 में multiply करती है तो अब देखिए 7 4s are 28 तो 28 प्लस 5 3s are 15 प्लस 17 2s are 34 प्लस 43 upon 12 तो यह कितना आ गया 8 प्लस 5 is 13 13 प्लस 4 is 17 18 19 20 0 to carry 2 2s are 4 5 6 7 8 9 10 11 12 120 upon 12 अब देखिए 12 10s are 120 तो यह 12 1s are 12 12 10s are तो हमारा answer कितना आ गया हमने क्या किया इसको उपर नीचे 12 से डिवाइड किया तो 12 1s are 12 12 10s are 120 तो यहां 1 लिग दिया तो 10 upon 1 कहो यह 10 कहो answer will be same let's do next question now question number 15th is 2 plus 3 upon 4 plus 1 whole 5 upon 8 plus 3 whole 7 upon 16 तो यह 15th question is 2 plus 3 upon 4 plus 1 whole 5 upon 8 plus 3 whole 7 upon 16 तो यह कितना आ जाएगा 2 को हमने 2 upon 1 कर दिया 3 upon 4 already fraction में है plus अब 8 1s are 8 plus 5 is 13 upon 8 plus 16 3s is 48 48 plus 7 is 55 upon 16 तो अब देखे सब के denominators different है तो same करने के लिए हम LCM निकालेंगे 4 8 और 16 वन की जरूरत नहीं है तो 2 2s are 4 to 4s are 8 to 8s are 16 again 2 से 2 1s are 2 to 2s are 4 to 4s are 8 again 2 से 1 as it is 2 1s are 2 to 2s are 4 again 2 से 1 as it is 2 1s are 2 तो LCM कितना आ गया 2 2s are 4 2s are 8 8 2s are 16 तो LCM आ गया हमारा 16 तो यह कितना आ गया नीचे 16 अब 2 उपर वाला as it is 1 के को किसे multiply करेंगे 16 आ जाए 16 से ही तो यहां पर हमने लिख दिया 16 प्लस 3 as it is 4 को किसे multiply करेंगे 16 आ जाए 4 4s are 16 होता है तो 4 प्लस 13 as it is 8 को किसे multiply करेंगे 16 आ जाए 8 2s are 16 तो 2 प्लस 55 अब देखे 16 1s are 16 होता है तो 1 से multiply कर दिया तो अब कितना आ गया 16 2s is 32 प्लस 3 4s are 12 प्लस 13 2s are 26 प्लस 55 अपन 16 तो यह कितना आ गया 2 प्लस 2 is 4 4 प्लस 6 is 10 10 प्लस 5 is 15 केरी 1 3 प्लस 1 is 4 5 6 7 7 प्लस 5 is 12 अपन 16 तो आप देखे यह किसी सेम नंबर से उपर नीचे नहीं कट रहे हैं तो हम directly divide कर देंगे 16 से 125 को 16 से तो अब 16 7 जा जाएगा 112 क्योंकि 16 8 जा 128 हो जाता जादा हो जाता तो कितना बचा 5 में से 2 गया 3 2 में से 1 गया है 1 तो यह कितना आ गया इसको हम मिक्स फ्रक्शन में लिखते हैं तो 7 होल 13 अपन 16 तो this is the answer 62 अबसर